दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जहां दोस्तों, आप सभी को सनी देओल की फ़िल्म जिद्दी तो याद ही होगी। दोस्तों, जिद्दी फ़िल्म सनी देओल की सबसे बेहतरीन फिल्मों में शामिल है। जीत, जिद्दी, घायल, घातक, इन फिल्मों को आप जितनी बार भी देखोगे आपको मजा आएगा। तो दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि 11 अप्रैल साल उन्नीस सौ सत्तानवे को रिलीज हुई थी ये फिल्म और आज भी 11 अप्रैल है, तो फिल्म ने पूरे 23 साल कर लिए हैं। तो इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं फ़िल्म जिद्दी के। आपको बताएंगे इसके बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, और साथ ही साथ आपको बताएंगे फिल्म के सात ऐसे अननोन फैक्ट जो आप नहीं जानते होंगे। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। दोस्तों, सबसे पहले अगर आपको भी जिद्दी फिल्म पसंद थी तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ फिल्मों की ऐसी ही जानकारी के लिए चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए सबसे पहले बात करते हैं फिल्म के बारे में, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में आपको बताते हैं। बात करें फिल्म की तो सनी देओल, रवीना टंडन, अनुपम खेर, राज बब्बर और आशीष विद्यार्थी इस फिल्म में हमें मुख्य किरदारों में नजर आए थे। फिल्म के डायरेक्टर थे गुड्डू धनोवा। तकरीबन 8 करोड़ रुपए के बजट में बनी थी यह फिल्म और बॉक्स ऑफिस इंडिया पर इस फिल्म ने धमाल मचा दिया था। तकरीबन पूरे इंडिया में इस फिल्म ने 19 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 33 करोड़ रुपए का शानदार बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था। और ये एक एक्शन ड्रामा फिल्म थी और फिल्म हुई थी बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट। चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं इस फिल्म से जुड़े अननोन फैक्ट के बारे में। नंबर 1, दोस्तों जिद्दी साल उन्नीस सौ सत्तानवे में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक थी। दोस्तों आपको बताता चलूं कि इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर तकरीबन 33 करोड़ से भी ज्यादा की कमाई की थी। नंबर 2, जिद्दी फिल्म में रवीना टंडन ने जया प्रधान का रोल निभाया था। हालांकि ये रोल रवीना टंडन से पहले ममता कुलकर्णी को ऑफर किया गया था, उन्होंने ये रोल करने से साफ इनकार कर दिया था। नंबर 3, दोस्तों फिल्म जिद्दी का म्यूजिक दिलीप सेन, समीर सेन द्वारा किया गया था और इस फिल्म का गाना मेरा दिल ले गई बेहद ही लोकप्रिय हुआ था। आपको बताता चलूं कि ये गाना पाकिस्तानी पॉप सॉन्ग बिल्लो दे घर से कॉपी किया गया था। नंबर 4, दोस्तों आपको बताता चलूं कि इस फिल्म का गाना काले काले बाल दुनिया दिल वालों की फिल्म के गाने हेलो डॉक्टर से प्रेरणा लेकर बनाया गया था। नंबर 5, ये बॉलीवुड की अंतिम फिल्म थी जिसमें सनी देओल और रवीना टंडन ने एक साथ काम किया था। इस फिल्म के बाद उन दोनों ने किसी भी फिल्म में एक साथ काम नहीं किया। नंबर 6, दोस्तों खलनायक के रूप में राज बब्बर के साथ सनी देओल की ये पहली फिल्म थी। इससे पहले राज बब्बर सनी देओल के साथ तो नजर आए, लेकिन कभी खलनायक की भूमिका राज बब्बर ने नहीं निभाई थी। नंबर 7, जिद्दी फिल्म की शूटिंग के दौरान सनी देओल और रवीना टंडन एक दूसरे के काफी करीब आ गए थे और उससे पहले रवीना टंडन अक्षय कुमार के साथ खिलौड़िया खिलाड़ी फिल्म से काम कर चुकी थी और दोनों के अफेयर की खबरें भी काफी गर्म थी और इसी वजह से जिद्दी फिल्म की शूटिंग के दौरान सनी देओल और अक्षय कुमार के बीच लड़ाई होने से भी बाल बाल बची थी।
नंबर आठ, दोस्तों आपकी जानकारी के लिए जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ममता कुलकर्णी भी जिद्दी फ़िल्म के लिए पहली पसंद थी, लेकिन उनको जब इस फ़िल्म के लिए पेशकश की गई थी तो ममता कुलकर्णी ने इसलिए इस फ़िल्म को करने से मना कर दिया था कि फ़िल्म की जो स्टोरी है वो अच्छी नहीं है और ये फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप हो जाएगी। लेकिन जब ये फ़िल्म रिलीज़ हुई तो बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई की थी इस फ़िल्म ने और बॉक्स ऑफिस इंडिया और बॉक्स ऑफिस वर्ल्ड वाइड हिला कर रख दिया था। और फिर उसके बाद ममता कुलकर्णी को काफ़ी पछतावा हुआ था कि मैंने इस फ़िल्म में काम क्यों नहीं किया था। तो दोस्तों ये थी फ़िल्म जिद्दी की जानकारी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन से लेकर अननोन फैक्ट के बारे में। तो आप हमें कमेंट में अगर अपनी पसंद की किसी मूवी के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट में आप लिख सकते हैं और वीडियो को दिल से लाइक ज़रूर कीजिएगा।